मैं ऊपर से थोड़ा सा बंद कर लेता हूँ। तो यहाँ पर है इसकी जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है वो और पाता है या नहीं? तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वीडियो में। और आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज है हमारे पास LPG Gas का छोटा वाला सिलेंडर और LPG Gas के साथ है एक छोटी बोतल स्टिंग की जिसके अंदर है आधा भरा हुआ पानी और उसी के साथ जो उसका ढक्कन है उसमें हमने सुराख कर लिया है इस तरह का। तो आप लोगों ने एक वीडियो कई बार देखी होगी यूट्यूब पर जिसमें बोतल को LPG Gas डालने के बाद रॉकेट बना दिया जाता है। तो ऐसा ही कुछ आज हम यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे, बट इसमें थोड़ा चेंजिंग है। वहाँ पे ढक्कन नहीं लगाया जाता, यहाँ पे हमने इसमें ढक्कन का जुगाड़ किया है, ढक्कन में थोड़ा सा होल किया है और सोच और ये होल किस लिए किया है ये भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूँ, क्योंकि उसमें क्या होता है कि बोतल का जो पानी है एक साथ निकल जाता है और उससे जो बोतल कम दूरी पर ट्रेवल कर पाती है। तो इस वजह से हमने एक होल किया है, इससे जो बोतल का ट्रेवल का रूट है, जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा बढ़ सके। तो देखते हैं हो पाता है या नहीं, एक ही अटेम्प्ट करेंगे, उसमें कंप्लीट होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो भी ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको इस बोतल के अंदर डालना पड़ेगा जो हमारी लिक्विड LPG Gas है उसको, और उसी से इस बोतल का रॉकेट बन पाना पॉसिबल हो पाएगा। तो इसके इसको निकाल लेता हूं मैं यहाँ से, जिससे हमें जो भी इसके अंदर हो वो स्पष्ट दिखाई दे। जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है उसका कलर कैसा है वो भी हमें यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे। तो यहाँ पे दोस्तों सिलेंडर है, इसके अंदर काफ़ी गैस है। तो चलिए इसको लगाते हैं इसके ऊपर और फिर डालते हैं इसके अंदर। ये काफ़ी ठंडी होती है दोस्तों, तो मेरे हिसाब से इतनी काफ़ी रहेगी, इसमें काफ़ी आ गई, आप लोगों को दिखाई भी दे जाएगी ये। मैं ऊपर से थोड़ा सा बंद कर लेता हूँ। तो यहाँ पर है इसकी जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है वो, और इससे नीचे है पानी है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है और बिल्कुल पानी के जैसी होती है ये। अब इसको देखते हैं छोड़ के और फिर देखा जाएगा कि ये रॉकेट बन पाता है या नहीं। थोड़ा सा पानी के छींटे हम पे तो लगेंगे, परंतु एक अलग से चीज होगी। और यहाँ पे आप लोगों को बता दूं इसका जो टेम्परेचर है काफी ठंडा है, आप लोग देख सकते हो, और वैसे भी ठंड काफी है और ये हिलाने से दिखाई दे रही है। तो अब मैं इसको छोड़ता हूँ उल्टी करके और फिर देखते हैं ये कुछ कर पाता है या नहीं।
तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो एक्सपेरिमेंट है आज का वो सक्सेस रहा है। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।